आप अगर वो सुफा पढ़ेंगी तो थोड़ी से आसानी होगी जी पूरा बेग्राउंड आजाएगा जी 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 थोड़ा सा आपको बस टाइम दोंगी विलियम ने अपने किताब वाइल्ड फॉरस्ट में दीगर तफसीलात के साथ साथ यॉर्पी बाशिंदों के हातों इंडियन्स के कतले आम की तवाम तफसीलात को तफसीलात दच कर दी है इसके मताबिक जेन नामी यॉर्पियन और उसके साथियों ने 1598 में इस आलाके में जो न्यू मेक्सिको कहलाता है 800 से जादा मुकामे वाशिंदों के उन नौजवानों की बाइं टांग काड़ी जिनकी अबरे 25 साल से उपर थी 1863 में जो कि इस वक्त वो इलागा जो कि इस वक्त ब्रीवर कहलाता था 200 मुकामे वाशिंदों के यॉर्पियन ने चन्द देनों में गतल कर दिया और ये सिलस्ला असर दरास तक शहर शहर गाओं गाओं जारी रहा 1864 में मकामी बाशिंदों के गतले आम का वो मंज़र नामा है जिसके लिए हुकम था यॉर्पियन नवादियातकारों का कि मकामी बाशिंदों के लाके में बुड़े, बच्चे, जवान, औरतें जो भी नदर आए सब को कतल कर दिया जाए लहाजा सिर्फ चन्द घंटों में तीन सौ से जाए बेगुना अपनी जान गवाँ बैठे और चन्द दिनों में इनकी तादाद हजारों की हो गई 1871 में एरोना के एक मुल अलाके में 140 इंडियन एक दिन में कतल कर दिये गए नौ अबादियती दोर की सिर्फ चन्द घंट गाहों के नाम है वरना एक तबील फैरिस्ट है कैनेड़ और अमरीका के इन अलाकों की जिनकी जमीने मुकामी वाशिंदों के बेगरना खुन से लीपी गई है इन लोगों को लोही के जंजीरों में जकड़ के जानवनों की तरह खुन्टों से बांद के रखा जाता था औरतों को रेप करके इने कतल कर दिया जाता मैंने हमाले से बहुत सी किताबे पढ़ी हैं और बहुत सी इसकी अब तफसीलात ये खुद लिख रहे हैं और खुद इसलिए लिख रहे हैं कि इन से गलती ये हुई इनके बच्चे ले लिए गए थे और बच्चों को लेके जब इन्होंने आखिर में तेह किया कि हम इने इनसान बनाएंगे तो इनसान बनाने के लिए उन बच्चों को उनकी जबान ले लिए, उनका कल्चर ले लिया, उनका मजभ ले लिया और उनको जबान अंग्रेजी सिखाई, अब जब आपके हाथ में टूल आ जाए, जब जबान आ जाए, जब जबान आ गई तो अब उनकी जो है किताबे जो तो शेरी हो रही है, वो उसी जमान में हो रही है, नेचल में हो रही है। सेर से पैर तक मोटी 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 जंजीरों में जकड़े वे और नौबातियती दोर के आखाओं ने उन जंजीरों को पकड़वाई हैं, तस्वीरे मौजूद हैं, ऐसी बहुत सारी अभी तक मौजूद हैं, तसलित कारों के पास हत्यार भी था और वो जराय भी थे जिसके ज मैनूम हैं, ये जानवनों की तरह बोलना नहीं जानते, क्योंके गुदरत ने ने इनसानों वाले ये सिफ़त दी ही नहीं है, ये मसीही मशीनरी इन इलालात में और इन यकीन दहानियों में दरसल पेश पेश थी, इनका कहना था कि ये गुदरत के अजाब के मुस्तहिक जा लिए बीमारी की सूरत में अजाब उतर रहा है, ये जंगली बहुत जल्द अपनी मौत आप पर जाएंगे, और इस ये एक बहुत छोटी सी तफसील आपको मैंने बताई इसके बारे में, बड़ी ही लंबी और दरनाक तफसीलात है लेकिन जब आप इनकी शैरी, हम इस पर बाकी आपकों का, बाकी जबानों का जो पर्सक्टर भी तोड़ा सा लेते चलें, शोकर साफ जिस तरह नसीम सेज़् साहिबाने बात की, कि जब भाहर के लोग आते हैं तो वह अपने कल्चर के साथ अपनी जबान भी लेकर आते हैं और कोशिश करते हैं, कि वह उसको आला इश्क में मुब्तला हैं तो सिंधिय दब के साथ क्या हुआ कि नौबादयात ने उस पर कौन से इसरात छोड़े और सिंधिय दब ने किस तरह रिस्पांड किया इस सारी सुरतिहाल को नौबादयात के जमाने में भी और जब वो गुजर गया तब भी ने जो आपका मौदव पोस्ट करनोलियरिज्म वो इसके इसल जो माणी है वो करनोलियरिज्म का जो पिरिट था इसको डी कालोनाईज करना और ये फरांस फैनन एड़ड साइद और ये जो बड़े अधीब और आदम थे ये उनोंने यो टर्म पिजाद किया था करिनोनलिजम ने हमारे माशरे पे, हमारे सकाफ़त पे, हमारे जबान पर जिस तरह असराद शोड़े हैं वो गुलामी के असराद थे और इस गुलामी से हमें नजात हासल करनी है तिस संद में इंडिया में सुरताल कुछ दूसरी थी फरांक फेनन ने तो आफरीका का जिकर किया है और एड़र्स साइद ने जो अरब वर्ल्ड में जो करलोनियस्ट ने जो माजरत की थी उसके बारे में बात की है तो हम बात करेंगे इंडिया और खुछ संद के हवाले से संद में ऐसा था कि तैलीमी निजाम जो था वो मदरसों के तुरू था मदरसों में रटा रटा या नसाब था जो पढ़ाया जाता था और इसमें कोई ज्यादा उलूम नहीं थे और लिटरेचर में तो यह है कि संदी जुबान की उसक्त हालत यह थी कि कोई अलफा बेट बाकाइदा नहीं थी मुक्तलुफ अलफा बेट थी जिसमें लिखा जाता था संदी की किलासीकल शारी तो बहुत चावकार थीवार्ट में वो तो यह सारी एरियास जो है पाकसान के हमारी जुबाने हैं खास और पंजाबी सराइकी उनकी भी जो किलासीकल शारी है वो तो बहुत ही रिच्च है लेकिन प्रोज नहीं था नसर नहीं लिखा जाता था इतना तो यह वहां अंग्रेजों के आने के बाद यह हुआ के खास तुर पर हमारी एरिया में सिंध के लिए उनुने सिंधी अलφा बेट बनवाया पंजाब में तो लोगों पता पंजाब में लोगों की मर्सी थी यहां उनकी कोई पालिशी थी कि पंजाबी जुबान तो बस जैसी हालत में उसी हालत में रखी जाए और यहां अर्दू को फरोग दिया गया तेलीम नजाम में भी अर्दू और जो दफ्तरी जुबान वगरा थी अंग्रेजी तो खर थी लेकर लोकल रेंग में जो थी में यही सुरुताल थी वो पंजाबी काइम रखी कि हमास संद में खास तोर पर सर बाटल फरियर कमशनर थे और उसने एक सरकुरा नकाना था कि यहां जो भी अफसर मुकर होंगे संद में अंग्रेज हो यां इंडियन हो उनको संदी लाजमी तोर पर सीखने पड़ेगी अगर संदी नहीं सिखेंगे तो उनको प्रोमोशन नहीं मिलेगा और पॉस्टिंग भी सही नमूनिस नहीं होगी तो यहनों सरकुरा नकाला उस पर अमल किया गया बाग कादे संदी अलफा बेट के बाद संदी में नसाब की किताबे लिखी गई और संदी अदब को भी फरोग मिला तो यह दो बाते होती हैं एक तो पाजेटू और नंगेटू नंगेटू इस वज़ा से के वो बहाल कलूनिय नजाम तो था सिस्टम तो वही था कालूनिय का और गुलामी भी थी लेकर उन्हें जिस तरह जबान को और खास दोर पर तैलीम नजाम को और लिटरिचर को जो फरोग मिला संदी जबान के तर्की की वज़ा से इसी वज़ा से संदी में नसर लिखने लगा और शार्ट स्टोरी नावल खास्तों इन संद्फों को बना फरोग मिला तो ये ये दोनों बाते एक साथ चलती रहीं गुलामी में भी लेकर बाइट नहीं है और इसमें कुछ अच्छी माया भी वहा माने से सही मज़र अरफ साब जी अच्छी अच्छा बजाहर तो ये लिखता है कि अब नौबादियात का समाना इकताम को पहुंच चुका है मुलक आजाद हो चुके हैं और लोग जो है वो अब फ्रीडम हासल है उनको अगर एक लिरेटिव ये भी है कि नौबादियात की शकल बदल गई है नौबादियात खतम नहीं हुई तो सिराई की लिटरेचर में इसकी क्या सुरत अहाले और कैसे देखते हैं उसको शुक्रिया ड़क्टर साग जैसे कि शौकुत शोरो साब ने कहा पिछली सदी के निस्प में तकरीब नाइटी फिटी से नाइटी में और लोगों ने जो उनके साथ बीती थी कलोनियल पीरिट के दौरान जो जबर तशद्द उन्होंने देखा और जो इस तैसाल देखा उसके खिलाफ लिखना शुरू किया इंडिया या हिंदुस्तान नैटी फार्टी सेवन में आज़ाद हुआ और पाकिस्तान बन गया हम लोग जो पाकिस्तान में इस वक्त हैं वो एक तरह से दोरे कलोनियलिज्म का शिकार हुए एक तो वो ब्रिटिश कलोनियलिज्म उसकी लिगेसी कंटीन्यू कर रही है और एक और शकल बनी कलोनियलिजम की जिसको मैं डुमेस्टिक कलोनियलिजम कहता हूँ किसी एक डॉमिनेंट लेंग्विज ने और कल्चर ने और होकुमरान तबके ने पूरे मुल्क पे एक तरह से कब्जा कर लिया जब ये सूरत पैदा हुई खास तोर पे पाकस्तान बनने के बाद तो पंजाब तक्सीम हुआ अब ये बड़ा इंट्रिस्टिंग है कि जब पंजाब तक्सीम हुआ तो पंजाब का बढ़ा हिस्सा इंडिया में चला गया और एक स्ट्रिप जो है पंजाबी बोलने वालों की या पंजाबी स्काफत की वो पाकस्तान में रह गई अगर आपके जहन में पाकस्तान का नक्षा हो तो सौथ से कसूर से लेके कसूर, लाहोर, गुजरावाला, वजीराबाद ये एक स्क्रिप है, जो पंजाब की है इससे पहले तारीखी तोर पे मुल्तान और बहावलपुर पंजाब का हिसा नहीं थे जब सिक फोर्सेज ने मुल्तान पे इकज़ा किया 1818 में तो सिक हकुमत तो कैम हो गई लेकिन सूबे की अपनी हैसियत बरकरार रही और उस वक्त भी गवर्नर एक मुतायन होता था मुल्तान में, सिक गवर्मिंट का लेकिन जब अंग्रेज ने कबज़ा किया मुल्तान पे तो मुल्तान रियासत को एक इंतजामी डवीयन में बदल दिया और फिर ये एक डवीयन कहलाने लगा बहावलपूर तो वन यूनिट बनने तक एक अलग उसकी हैसियत थी, रियासत की थी लेकिन वन यूनिट के बाद बहावलपूर की रियासत भी खतम होके बहावलपूर की रियासत को एक डवीयन में बदल दिया गया और ये दोनों डोवियन जो हैं ये फिर पंजाब का हिसा बन गए आप ने कहा कि हुआ क्या और कैसे इसके खिलाफ ये दोनों इलाके और इसके साथ दूसरे कफी सारे इलाके जो सराइकी बोलते हैं वो एक तरह से एंक्रोच्मेंट लिंग्विस्टिक एंक्रोच्मेंट दार लहोर के पास आगया तो फिर इस एंक्रोच्मेंट शुरू ही कल्चर पे फोक पे लिट्रेचर पे म्यूजिक पे और हर जो भी हमारा फोक था जो हमारा मौसीकी थी सब को पंजाबी कहा जाने लगा और ये कहा जाता रहा लेकिन जब दुनिया भर में ये तहरीके आई ये लिट्रेचर आया पोस्ट कलोनियल लिट्रेचर वो भी तकरीब 150 से ही शुरू हुआ और फिर जब वन यूनिट के खिलाफ तहरीक शुरू ही तो उनहीं दिनों में उनहीं बरसों में सराइकी लिंग्विस्टिक और कल्चरल मूमिट भी शुरू ही और ये एसास हुआ क हमें तो हम पहले ही कलोनियल हमारे चेहरे पे एक पेंट था ब्रिटिच कलोनियलिजम का फिर उसके बाद एक और पेंट आ गया और हमारी असल शकल जो है वो कहीं दब गई तो हम क्या हैं हमें अपनी पहचान अपनी शनाक्त अपना नाम अपनी शकल बहाल करने की मूमिंट जिसको हम सरैकी मुमिट कहते हैं वो शुरू ही और एक रिजेक्शन का जमाना आया मजामत का जमाना आया कि हम पंजाबी नहीं हैं हम सरैकी हैं हमारी जुबान अलग है हमारा कल्चर अलग है और तकरीबन सेवन्टीज मिड सेवन्टीज में पहली दफ़ा शेरों ने बड़ा जोर से ये मजामत का इसार किया और एक शेर ने लिखा कि मैं आप मेरे खाले सरैकी समझेंगे लेकिन मैं साथ ट्रांसलेट भी करूगा कि मैं तसा मैं डिधर्ती तसी तसी रोही जाई मैं भी प्यासा बेरी जमीन भी प्यासी और जो रोही में जाई है पैदा है उने वाली है वो भी प्यासी है मैं कुँ आख ना पांच दर्याई, मुझे आप पांच दर्याई मत कहें, पांच दर्याई है पंजाब, पांच आप या पांच दर्याई, तो उसने कहा कि मुझे आप पांच दर्याई ना कहें, तो जो पहली मजाहमती शकल है, वो तो आई पूएटरी के जरीए, और फिर ए आशिक बुजदार तो उन्हों ने कहा कि असा जाय सरैकी देश दे साड़ी धर्ती मा लख पाल हमारी जो धर्ती है जमीन है वो तो लाकों को पालती है इंदे सीने सिंद प्या खेड़दा इसके सीने पे सिंद बहता है खेलता है इंदे पेरे चाच्छड काग और चाच्छड काग जो है ये हिल टारिंट्स जो राजनपूर में आती है ये उनके नाम है चाच्छड और काग के ये भागवदेंदी भागवंद ये तो जमीन बख्त वालों की है इन्दा पानी खीर दिकार और इसका जो पानी है वो तो दूद है तो एक लंबी नजम है और जिसके आखर में ये आता है कि आसा कैदी तक लहुर दे साड़े हत हत करी है जो बंद या आप लोगों ने वो माने में ये लिखा कि जिनना नाल रखिंदन साणगा जनसे हम दोस्ती करते हैं रोही थल दामान रोही आपको पता है चولिस्तान को काते हैं थल एरैगिस्तान है जो चनाव और इंडस के दरमियाँ खुशाब से मुझा फिर घर तक जाता है और दामान जो है वो को सलेमान औ और दुरेए सिंत्ग के द्रमियान का जो इलाका है वो नामान कहता है, तो जिनना नाल रखें दन संगा, रोही दल दामान, जिनना नाल सुझानी वेंदी, जिन से हमारी पहचान है, सिंदू दी हर जौक, असांउई लोग, कि जिन से सिंदू की हर बस्ती पहचानी जाती है हम वही लोग है बहुत अच्छे मज़र साब बादें बहुत सारी है मेरे ख्याल में फिर मैं आप पास आउँगा इसी कंट्यूटी में हम कुछ और बातें लिकरेंगा एक मिनिट और लूँगा मज़र प्यटरी तो बहुत ज्यादा हुई लेकिन जैसे अभी शौकर सौरो साब ने कहा कि इसके बाद नसर में काफी सारी बुक्स आईए अभी पिछले साल ये एक नावल चपा है आदा दूरे लोग हमारे दौस हफीज का जो वन यूनिट के बैक रहे ये भी हमारे दोस्ता लिक है तो अब ये नसर में भी बहुत कुछ मजहमत में और अपनी पहचान में और चनाक्त में लिका जा रहा है अभी बहुत सारे मुजवात हैं जिन पर आप से बात करेंगे मैं चामगा कि मेहां दयास साब से उनका अपीनिन देले के पश्टो लिटरिचर पर साथ लिया आगे बढ़ रहा है तो बिसमिल्ला इरहमान इरहीम बात ये है कि मैंने तो नसीम सहीद साहब की जो किताब है ये ये यूरोपियन नौब एदियात का और अब और इजनल अदब पर जो असरात है उस तनाजू में मैंने मकाला लिखा था और उसक वाले से मैंने बात करनी थे अगर वो मौका मुझे मिलता है पढ़ने का तो मैं बात करता हूँ पष्टो अदब के आवाले से नहीं तो मैं ये मकाला मैंने पढ़ना है जो खुलासा में यहां मतलब लिए हैं हम चाला है कि क्योंके नसीम सेदा साहब है बैठी हुई है जो अभी सराईकी अदब के हवाले से मेरे दोफ़ने बात की है प्रस्टो अदब का भी यह हाल है गुसिष्टा गुसिष्ष्टा 30 सालों से या गुसिष्ष्टा 4 ऐश्षरों से ये जो हमारा पश्टून बेल्ट है यहां है और अफजान साल में है यानि इस फिजा के रदे अमल में अगर हम पश्टो शायरी को देखते हैं तो पश्टो शायरी में भी मुझाहमती अदब यही मतलब चीखें यही शोर आपको इसकी गुन जो है आपको दूर दूर से सुनाई देगा आप इस तरह के बहुत से अफसाने भी हमें पढ़ने को म मिलते हैं, उसका दिबाचा भी मैंने लिखा व मतलब मुख्तसर नावल ऐब नाम से उनगे लिखा है, उसका तीम ये ए के अमरीका नहों वह एक बादशा है उसने पूरी दुनिया में मैं यही मिनुंट घुज्ऎकमति अलिफ इलाकों में कुते पाले हुए हैं और उन कुतों की रखवाली करने के लिए बाकाइदा सरदार और मलक और इस किसम के वो लोग रखे हुए हैं वो उन कुतों की इफाज़त करते हैं और वो कुते जो हैं उन सरदारों की हर बात मानते हैं जो वो कहते हैं कुते वही काम करते हैं तो मिसाल के तोर पर यानि उसमें मतलब उसके कहने का मकसद ये है कि अमरीका जो है वो अपनी मर्जी से इस सारी दुनिया को चलाना चाहता है यानि इसकी पासिबिलिटी कहा है ये ना हो सकता है और ना इसकी इमकानात है यानि अब हमें सब पता चल गिया है कि हम क्या है हमारे साथ क्या हो रहा है हमारी कोई शनाख्त है या नहीं है तो इस मौज़ूब पर मतलब उसने किताब लिखी है मतलब ये नावल लिखा है तो बात ये है पश्टो शायरी को अगर आप ले लें पश्टो अफसाने को ले लें नावल ले लें इन सब में इस किसम की चीज़ें हमें बिलकुल आसानी से मिलती है पहले भी लिखी गई है अब भी लिखी गई है नहीं नहीं लोग जो मतलब ये मौासिर जो अदब है आज का जो है यानि मौडरनिजम से मुतलिक इस तरह के यानि कुछ ऐसे लोग भी है जो जदीद मौज़वात पर जो है मतलब वो लोग लिक लिक रहे हैं नावल में भी मतलब शायरी में भी जिसको मतलब हम जदीद शायर कह सकते है या जदीद नावल निगार कह सकते है या हमारे पश्टों में बलोची में सिंदी में यह सब यही लिखा जा रहा है जी बड़े मिर्बानी एक बार फिर हम नसीम सहिद सहाबा के पास आएंगे कि आपका आपकी जो यह किताब है उसमें हमें कालूनियल दोर का जो ऐसास है या उस दोर के जो इशूस है या जो रिस्पांस है किनेडा के और अपरिका के लोगों का वो तो मिलता है क्या उसके बाद का जो अदब है कालूनियल दोर के बाद का मकामी जो वहां का या इंडी जीनियस जो राइटर है उसके पास कालूनियल दोर की कोई फील आपको मिली है या कालूनियल दोर के अदब और बाद के अदब के दोर पे क्या फर्क पाया जाता है? नहीं देखिए उनका मौज़ु बहुत वसी है जैसे हमारा है कि भौपद भी हमारा मौज़ु है स्यासत भी हमारा मौज़ु है लेकिन उनका ज्यादातर इतने शदीद असरात हुए हैं उनके उपर कि बरसा बरस गुजरने के बाद भी आज तक उनकी शायरी है उनके अफसाने है वो निकल नहीं पा रहे हैं जिस सदमे से जिस तकलीफ से गुजरे हैं जिसे थामस किंग अभी लेटिस्ट बुक जो आई है जो पाया जाता है तो वही फील उस मिराज के जाता है जितना ज्यादा तकलीफ होगी जितनी गहरी गहराई में जखम लगेगा उतने ही उसको ठीक होने में भी अर्सा लगता है तो यह अगर कि अब उनकी तीसरी जा पांचवेश जनरेशन है अब उनकी लेकिन आज तक जो अ पढ़ें उनके अफसाने पढ़ें कि वो उस जखम को अभी इसमें एक नजम है मेरे बिल्कुल नई नजम है आज की शैरा की है कि हमारे जद की नीलामी तो वो मर्ग उना सबू तो आप पढ़ लीजे जी वो मैं कुछ नजमें सुनाओंगे आपको तो वो उनके क्योंके ए उनको तो वो उनके खून में सरायत कर रहे हैं अभी तक और वो उसे निकल नहीं पा रहे हैं पूरी तरह लेकिन उनकी शैरी में मुहबत भी एक चोटी सी नजम है उनकी उसकी बहुत पुरानी आप देखिए कि मैंने दो तरह की शैरी का इसमें तरह जुमतिये हैं एक फोक जहरे दुदुदुदुदुदु को से निकल के कोई, दबे दबे पाऊ मेरी खिल्वत में चल रहा है, मेरा सनम है कि ये खुदा है। ये बरफ के दौर में रहने वाले इनसान की शायरी है। तो ये इनमें बहुत जादा सलाहियत के मालिक हैं लोग। मैं आपको कुछ शायद इस हवाले से नजमे सुना दूँ। बहुत से चीज़ें का मुझे पता लगा देशे के ये इनका दौर जो था वो पदरसरी नजाम नहीं था। बलके मदरसरी नजाम मुझे लगता है कि था। क्योंकि जब ये यॉर्पियन तसल्टकार आए तो ये कह रहे हैं कि इनका है कि बिग सिस्टर तेल उस वाट शेड़ दूँ। तो वो एक बहन से मांग रहे हैं। उनकी जो दिवता है या जिसको भी उनोंने मुखातिब किया है मैं नहीं जानती। लेकिन तो वो नजब में सुनाती हैं आपको। मैंने वो बिग सिस्टर का मज़े मुश्किल था तो क्या कहूं। तो खौहरे अजीम अब तुही बता के क्या करें। अब तुही बता के क्या करें। हम अपनी अपनी फित्रतों को भेडियों की फित्रतों में ढाल लें। कड़कते और गरशते बादलों में खुद को ढाल लें। और अपने आप में तरपती बिज्लियों से इनके जिस्म को जला के राक सब फजाओं में उच्छाल दे उसका जवाब देती है कि नहीं नहीं खुदा के वास्ते तुम ऐसा मत करो तुम मेरी सुनो तुम अपने दुश्मनों की सब कसाफतों को इस जमी पे छोड़ के उचे उचे आस्मान में उड़ो बदन में अपने इंतरपती बिज्लियों को रोश्नी में ढालो ये बिज्लियां ये रोश्नी यही तुम्हारे तीर है यही तुम्हारी ढाल है उडान लो तुम्हारे सारे दुष्मनों के वास्ते यही बस एक जाल है तुम्हारे बस में और कुछ नहीं मगर यही बस एक कमाल है और ना सर्फ ये, आप ये देखे कि हमने नसाई शौर की बात हम आज कर रहे हैं इस दोर में जाके कर रहे हैं ये उनका फोक गीत है, वो तो नजमे आपको नहीं सुना रही हूँ, जो कि अब लिखे जा रही है, ये कि उसमें देखे कितना इनका एक लड़की क्या गीत है ये, जो पत्थर में तब्दील हो गई, किया किस के मर्दो, इधर आओ देखो, तुम्हारी सजा से मैं पत्थर हुई हूँ, इधर आओ देखो, मैं पत्थर हूँ लेकिन, जमी में कदम गाड़े कैसे खड़ी हूँ, किया किस के मर्दो, इधर आओ देखो, तुम्हारे ये नेजे मेरे जिस्म को छेत के मुझ पे हसते रहे है तुम्हारे ये हंटर मेरे जिस्म पर जो बरसते रहे है मेरे तन के पत्थर से अब डर रहे है यह मैं हूं यह मैं हूं गड़ के बर्फ में जो खड़ी हूं कियाकस के बढ़ दो मैं अब ताबद वहु había तो यह नूज में दरसल तरजमानी की है उनकी और हु बहु हु रही नहीं है लेकिन अज अग मत ऑड़ का स्वीर जो है वो सामने आ जाती यह द्रड जार बरिसगीर के लोगों की शायरी में हमें मिलता है सूकरसॉप के पास जाएंगे हम और सूकरसॉप हम यह जाना चाहेंगे चाहेंगे कि नवाबादियाद के जमाने में या जब सिर्फ शोबों में बड़ी तरकी हुई रिसर्च आगे बढ़ी हमारी जागराफी साइन्टिफिक मोजवात आए एंतरापालाजी आरकालाजी इस किसम के सब्जेट जो है वो पढ़ाए जाने लगे क्या आप लगता है कि हम उस जमाने की इन रुआएद को आगे बढ़ा पाए हैं जब कि हम कहरें कि नौवाद truck नहीं रही अब हम कालूर्ल में नहीं जी रहे हैं तो क्या उन चीजों में हम उस जमाने से आगे बढ़े हैं कि नहीं जायर है कि उस जमाने में जो शुरुआत हुई तो आगे ही बढ़े हैं लेकिन कुछ बातें तो ऐसी हैं कि अंग्रेजुन ने जो हमें चीजें दी उनको हम ने अपने हाथों से तबाव भी किया मिसाल के तोर पर ट्रांसपोर्ट में आप रेलवे सिस्टम को देख लेएं कि अंग्रेजुन ने किस तरह से यहां पे रेलवे की लाइने बिचाई और यह सारा काम शुरू किया और हमने रेलवे का क्या हाल किया हुआ है यह भी आप सब को पताए इसी तरह से दर्याए संद में जो बेराजिस बनाई गई तो आपको यह हैरत होगी कि सक्कर बेराज जो है उसी की वज़ा से सारी संद की जमेने अबाद हुईं और सक्कर बेराज का इस वक्त यह हाल है कि उसके चार पांच से जो दर्वाजे हैं वो बिल्कुल बंद हो चुके हैं और म नहरी निजाम वगएरा जो अंग्रेजु ने दिया था उसका भी हमने बुरा हाल कर दिया वो तैलीमी निजाम का भी एसाई हाल हुआ है जो आजकल जो तैलीमी तबाई जो हो गई है वो भी हमारे सामने है यह सारी बाते हैं तो अपनी जगा पर हैं लेकिन राना मेमू दक जक्तर साब ने जो बात की मजामती अदब की तो अंग्रदू की गुलामी से हम निकले ही थे कोई एक और गुलामी में आ गए और वो गुलामी थी वन यूनिट की जब वन यूनिट ने ने सर्फ पाकिस्तान की मुक्तलू को नुक्सान पोचाया बलके खुद पाकिस्तान को भी उसे नुक्सान पोचा और मैं समझता हूं कि जो पाकिस्तान जो टूटा था वो वन यूनिट की वज़ा से ही टूटा बंगला देश जो अलग हुआ तो ये बंगालियों को काबू में रखने के लिए वन यूनिट बना गया था और वन यूनिट भी टूट गया और पा दूमायूनी यह थे बड़े-बड़े शायर जो थे उन्होंने इतनी मजामत की और खास और शायर शेखायाज ने तो बाकाद एक सिंट दी सिंदी शायरी में और नसर में भी नेशनलिजम का जो दौर शुरू हुआ अफसाने लिखे गए नावले लिखी गई तो ये पाकिस्तान में तो ये एक अजीब चकर हो आगे करनोनियलिजम एक खत्म होई तो दूसरी करनोनियलिजम शुरू हो गई इसे को कॉंटिनू करते हैं मज़र साब कि वो मुझवात या मैं कहूं कि वो इशूज और चैलेंजिस जो कि हमें कालूनियल दौर में थे जिस तरह मजभी तंग नज़री का मसला है मैं समझता हूँ आज हम ज्यादा बतर शकिल में उसको फेस कर रहे हैं अंग्रेजों की दोर की बनिस्पत इसी तरह गुर्बत इसी तरह मेहकूमी इसी तरह निचले तबके का पिसना इसी तरह जो कौमियते हैं उनकी शनात का सवाल तो सराइकी लिटरेचर में ये किस तरह मुनकिस हुआ है या किस तरह तस्यूट किशिव है इसकी अज़साब कर इस तरह हम जो जिस डिसकेशन में हैं वो है बिसकली पोस्ट कलोनियल लिटरेचर की अब सोशल इशूज तो लोग बहुत पुराने वक्से लिख रहे हैं के बिटिश कलोनियलिजम और उसके बाद जो हमारा कलोनियलिजम जिसकी जद में हम है इसकी क्या शकल है और जैसे के शौकस सामने कहा कि यानि इस वाइट बनने के बाद अब बड़ी अच्छी बात है कि सिंध खास तोर पे और बलोच और पश्टोन इनकी ये एक पहचान रही लेकिन हम जो सराइकी लोग हैं हमारी पहचान भी एक तरह से मैंने का ना के खतम कर दी गई हम डवियन बने के पंजाब का तो हमें पंजाबी ही कहा जाने लगा अब जब देखते हैं हम सारी तफसील से तो एक जब हम पंजाब की अगर स्टड़ी करें उसकी और फिर मुलतान इसके दर्मियान का एक लाका है जिसको बार का लाका कहते हैं तारीखी तोर पे जहां नहरी निजाम निकाला गया सांदल बार नीली बार कड़ाना बार जो एक तरह से मिलवा इलाका था कंट्ड़ी ग्वास था जो पंजाब के साथ भी था और सराइकी इल लोगों ने मुझामत लिखना शुरू की बलके जब इवन ब्रिटिश पीरिट था तो खाजा फरीद अपने रियास्त के जो नवाब थे बावलपूर के उनको सब्सक्राइब करते हैं कि अपना मुल्क आप वसातूं पट अंग्रेजी थाने अगर हम ये रिवायत उस वक् और हमारे साथ हुआ क्या है और ये मुझामत क्यूं हुई है तो शायद सब लोग जादा आसानी से वो समझ सकें आशिक बजार हमारे बड़े सीनियर हैं मैंने इसका पहले एक सुनाया है कि असा जायस रैकी देस दे साड़ी धर्ती माल अकपाल इन्दे सीने सिंद पिया ख शाचड़ काक एभाग वनें दी भाग वन इन्दा पानी खीर दिकार इन्दे थल चत्रांग मलहीर ते जर जंगल बेले बेट दियां क्या रीसां शेहर करें शेहर तो इसका मुकाबला नहीं कर सकते इन्दी रोही आसन रूह दा इन्दे टिवे तूर डिसिन ए जने घोट फरीदे काईरावल सीतल मेंद्रे सैससियां मूमिल मारुयां यह धरती पीर फकीर दी जब हम अपनी शनाखत की लड़ाई हमने शुरू की तो यह उन दिनों की एक नजम है इत इत देरे चनन पीर दे चनन पीर एक मजार है हमारे चौलिस्तान में वहावलपूर के करीब इत लालन खिढमत-गार लालन आप जानते हैं लाल शाभास के लडर इत लालन खिढमत-गार फल ऐज धरती धरम दी हे रोंदी नीर हजार लेकिन आज ये धर्ती जो है आज ये जारो कतार रो रही है इंदे मुह ते पैर पंजाब दे इंदी कंड ते चाबक चहक दे इंदी रग रग सौ सौ चीर ते असा नींगर गोठ दे हे साड़ा कींजा हाल साड़ियां मुर्खियां मानियां ढोलने साड़े चलडे कंठे बुंदडे गे पैरूं लहे अनवट साड़ियां अक्षी रत्मी तिर्मदियां साड़े मन मांदे दिहरात साड़े मूते जंदरे जबर दे साड़े हत कडियां विच बंद असा कैदी तक्त लाहूर दे असा कैदी तक्त लाहूर दे वाँ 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 बहुत खुश्री यह वो पूरी इसमे दास्तान है अपनी पहचान की जिदो जोहत की भी और हम कौन है और इस तैसाल और जबर की शकल क्या है तो इस से फिर बहुत ज्यादा लिटरेचर जो है पोईटरी में नसर में ये सब सामने आया मैं मुदाया साब आपके पास मैं इस सवाल के साथ हूँगा कि पश्टो जो अदब है आज के समाने का उसने कालूनियल दोर के कौन से मुझवाद को रिप्लेस किया है और खास दूर पर शनाकत का ये सवाल या ये जो दर्द जिस शिद्द के साथ स्राइकी और सिंदी शायरी में हमें मिलता है या जिस तरह हमें नसीम सेद साहिबा ने इस लिटरेचर से ये नजमे सुनाई क्या ये रिफलेक्शन पश्टो अदब में भी मुझद है में तो मतलब कुछ मेरे जहन मे कुछ और बाते थी तो वो हुआ इस तरह नहीं मेरे जहन में ये बात थी कि ये मकाला मैं पढ़ूंगा अब मैं डिस्टरबिसली हूआ कि मैंने ये मकाला पढ़ना है और ये नसीम सहीद साहबा की किताब जो है ना ये मैंने पश्टो में ट्रांसलेट की है मैंने ये पढ़ना है जब मैं ये पढ़नू ना मुझे तसली हो जाएगी फिर आप जो पूचेंगे मैं जवाब दूँगा गुजारिश ये है कि मुझे खुफट हो रही है मैं ये कह रहा हूँ ना कि ये मैंने पढ़ना है आप दो तीन पराग्राफ पढ़ लीजिए इसमें से क्योंके टाइम हमारा खतम है चुका है और वक्त बहुत कम है तो आपको थोड़ा सा मैं पढ़ना थोड़ा सा मैं पढ़ना आपकी तश्रफी भी हो जाएगी और मुझे भी कम्प्लीट हो जाएगा आज हम सब नौबादियती निजाम और नई नौबादियती निजाम और इसके खुदसक्ता अजायम से अच्छी तरा आशना है क्या हमारा वजूदी बहरान और वजूदी बेकरारी भी नौबादियती निजाम इस सवाल का जवाब मुटलक असबात में ही हो सकता है और इसी यकीनी सुरतहाल और इसी गहर यकीनी सुरतहाल के सबब मुझे खुद पर और अपनी कौम पर सियाफा मोने का गुमान होता है हमारी सरजमीन पर अजारों ऐसे शवायद और हकायक मुझूद है जो हमारी कौम की बेबसी की गवाही देते हैं क्या सुख का सूरज इस सरजमीन पर भी कभी तलू हो सकता है इस सवाल का जवाब सारतर की इस कौल से दिया जा सकता है कि अंगलेस के बाद फैनन पहला आदमी है जिसने तारीख की हरकत को दिन की वाज़े रोशनी बखशी है यह हकीकत अपनी जगा दुरूस्त है के फैनन नौबादियाती निजाम के फुखता अकीदत मंदों में से एक थे उनकी ज़्यादा तहरीरे सियाफाम तबकों को नफसियाती मात देने के लिए एक तहरीक के तोर पर मनजर आम पर आई है लेकिन उसकी मौत के बाद उसकी शाया होने वाली किताब वाच्ट ऑंदार्थ उसकी अपनी फिकर की मौत साबित हुई अगर मुजाहमती शायरी का जायजा पश्टो अदब में लिया जाए तो बेशुमार सियाफाम शायर आपको मिलेंगे 9-11 के खुदसाखता ड्रामे के बाद अफगानिस्तान और पाकिस्तान के पश्टून इलाकों पर जो तवील जंग मुसलत की गई वो हम सब के सामने है शायद इस लिए मैंने नसीम सेथ की किताब यूरोपियन नौबादियात के ओरिजनल अदब पर असरात पश्टों में तर्जमा करने का फैसला किया उनकी तालीफ और तर्जमा की ये काविश काबिल सत सताइश भी है और तर्जमे के लिए सियाफाम खवातिन की शायरी की जो नजमे और गीत उन्होंने मुन्तखिब किये हैं इस से उनके जोग का पता भी चलता है डाक्टर शेनाश शोरों ने महबत बगावत और नजमे पुरानी नहीं होती के उन्वान से जो शायराना मुकदमा लिखा है दर्ज से लबरेश शायरी की तरह महसूस होता है मैं शायद लपजों से उनकी दर्दनाक तहरीर की दादरसी ना कर सकूँ लेकिन इतना जरूर कहूंगा कि अगर एक खातून सियाफाम लिकारी भी ये मुकदमा लिखती तो इतनी ही मैं हो कर लिखती नसीम सेयद के दीबाचे में सियाफामों की चीखें सुनाई देती है अलमुक्तसर पूरी किताब एक अलमनाक अलमिया लगता है लेकिन इस किताब में एक कमी जो मैंने शिदद से महसूस की है वो ये कि काश इस किताब का इंतिसाब उस हकीर और कमजाथ खातून के नाम होता जिसकी हैसियत अमरीकी जदीद मौाशने में एक गाली से कम नहीं थी हाँ उस जलील औरत के नाम से जिसे बेशुमार एजाजाद से नवाजा गिया उस काली शायरा अदीबा और अदाकारा और रकासा के नाम से जो साथ साल की उमर में जिन्सी जादती का शिकार हुई और मसलसल पांच साल तक बेजबानी और चुप की जन्जीरों में जक्डी रही हाँ उस अजीम फेमिनिस्ट के नाम से जो निसायत के नजरियात और अकायत को इन्सानियत का सहीफा समझती थी इस हकीर और कमजात औरत का नाम माया एंजलो है गो के माया एंजलो उस जमाने के शायरात में मतलब उनका शुमार नहीं होता लेकिन मैंने इसलिए का कि ये ये भी सियाफा मारतों में एक बहुत ही मुख्तलिफ रोल था किताब का इंतिसाब शाम अमद मरी के नाम है वो मेरे मुसिन है और हम सब उसको मामा कहते हैं एक रोशन ख्याल दानिश्वर है रोशनी की तहरीक चलाने में उनका भी एहम रोल रहा है कोई बात नहीं वो भी सियाफाम है तीसरी दुनिया का एक नजरन्दा बाशिंदा है बलूची जबान का शुमार भी हमारी जबान की तरह काली जबानों में होता है बड़ी मिर्बानी मेमुल साब और बड़ा अच्छा लेखा है आपने ये शाया होगा तो सारे दोस्त पढ़ेंगे तो हम टाइम बहुत कम है तो मैं चाहूंगा कि दोस्त सवाल ले लेते हैं हाल से अगर कोई भी दोस्त हमारे मेमानों से कोई सवाल करना चाहे तो सिर्फ दोस्त सवाल लेंगे प्लीज कोई है वर्कर तो हमारी मदद करें मेरा स्वाल यह है कि मुझे ऐसा लग रहा है जिसके कोई एक मुकर्दस को निजम था जिसकी बात ही नहीं हुई और एक गेरमकदस कोलोनिजम ता जो अंग्रेजों का था उससे पहले जो कोलोनिजम था वो जाहर है जो एरानी इंवेडर और जो अर्भी आये हैं और जो अगवानी आये हैं उन्हों जो जो जल्लम उस्तम किया है जिस तरह यहां सिंद्ध की बच्चियों को बगदाद भेज गया जिस तरह बच्चों को गुलाम बना के अगवानिस्तान भेजा गया वगयर और और यहां तक हम ने देखा है कि जब नादिर ने हमला किया था लाहूर पे तो लड़कियों ने खुदकिशी कर लियां कर लेती थी ती हो कुवों में च्छांगे लगा गयर तो इस हवाल जो शिक्स्ते पहले अपनी औरतों को जिन्दा जिला देते थे और ऐसी माश्चा जहां पर ना साइंस थी ना टिकनालोजी थी ना कोई और उसके बात बलके देखें अगर तो फेमिनिजम की जो तहरीकें चली है वो गोरों अंग्रेज़ों के बात चली यह मेरे ख्याल में कमेंट है अगर कोई जवाब देना चाहे तो मेरे नम अमजद नजीर है बाद अबादियाती अदब या फिक्र की जब भी बात होती है तो शौरी या लाशौरी तोर पर हमारा जहन या रुज़ान जो है वो मुज़ाहमती अदब की तरफ चला जाता है लेकिन जब भी हम मुज़ाहमती अदब की तरफ जाते हैं तो इसका मतलब है बहुत सारे और फिक्री धारे जो हैं हम उने नाजर अंदास कर देते हैं हमें यह सोचना और समझना चाहिए कि आज हम जिस दोर में बठे हैं वो पोस्ट कलोनियलिजम के भी कुछ असरात या धारे फिकरी धारे हैं जिसके बारें हमें सोचना चाहिए या फौरी तोर पर अगर ذکر کیا جائے उसमें सरमायादारियत کا असर सूख है उसमें सोशल मीडिया और मीडिया जिस तरह सरन्दाज हो रहा है उसमें निसायत के हवाले से या आलमगीरियत के हवाले से या बिल्कुल उस कलूनियल नकता नजर के बाद सिर्फ मुजाहमती अदब तक महदूद कर देना मेरा ख्याल है बहुत सारे और फिक्री या तसवराती धांचे या अफकार हो सकते हैं उसकी तरफ हम या उसकी तरफ हो चश्म पोशी हो जाती है शौरी या लाशौरी तोर पर उस पर भी कुछ बात होनी चाहिए थी या होनी चाहिए या लिखा जाना चाहिए क्योंकि वो बजाते खुद एक बहुत बड़ी दुनिया है या फिक्री दुनिया है जिस पर बाकी दुनिया में लिखा जा रहा है अफरीका के अगर मैं बात करूं लातीनी अमरीका या जनूबी अफरीका के बात करूं और खास तोर पर हिंदुस्तान में ल लोशनी डालनी चाहिए अगर आपके जहनों में कोई ख्याल या जवाब या वजाहत हो तो जरूर वाज़ कीजिए आरबस शुक्रिया अमजद असल में कल इसी के उपर ही जो आप कह रहे हैं ना एक वक्यादा सेशन था हमें क्या लिखना चाहिए तो मेरे कल में आप शयद सेशन में नहीं थे उसमें यही सारी बातें जो है ना डिसकास होई थी जो आप कह रहे हैं कि कैपिटलिजम है, गलोबलाइजेशन है, फेमिनिसम है, कलाइमेट चेंज है, इन्वेरिमेंट है, यह इनको भी हमारी अपनी मादरी जबानों में, इन मौश्यों को भी आना चा कि हम जब हम पच्टो बलोच सिंदी की हम बात करते हैं तो हम अभी उसी सूरत हाल से गुजर रहे हैं, हम कोई उस तरह के आजाद शेहरी नहीं है, आजाद भी अब यहां दो तरह का है, कि आपका जो ओवराल मुल का सिस्टम है, वो क्या है, और हमारा जो अपना मकामी पर जो मुख्तलिफ शकले हैं, प्रेशर्स की, दबाओ की, वो क्या हैं, तो इस वक्त तो हम उसकी बात कर रहे हैं, इसलिए पार्टिकुलर्ली फोकस्ट यह सेशन है, उस इस तहसाल और जवर और तशद्द के हवाले से, जिसमें के शोरा काफी सारी, अदीब और शायर औ दानाचवार, जिसमें अपना इजहार काफी कर रहे हैं, शुक्रियाँ, यह पोस्ट करनोलिजम तो बहुत वसी मफूँ है, और इसमें सिर्फ अदब नहीं है, इसमें एकनामिक्स है, इसमें सोशल वेल्यूज है, इसमें कल्चर है, तो यह सारी चीज़े उसमें आ जाती ह हैं, इसमें पॉस्ट करनोलिजम से ही निकला है, और आपको पता है कि मैआकल फोको जो ता पॉस्ट माडरिजम का एक मुफगर, उसने इस पर बहुत काम किया हुा है, तो पॉस्ट माडरिन्सम है मकामी सुरत आहाल, तो जहां हम बात करेंगे पॉस्ट करनोलिजम की, यह प पाक्सान में तो पाक्सान के अलागों में जो इस वक्त जो सूरताल है इसको हम नजर अंदाज नहीं कर सकते हैं उस पर भी बात करनी पड़ती है तो यह माधरी जुबानों में जो कुछ लिखा गया है इसी हवाले से हाज गुफ्तुगू हुई है मेरे ख्याल में एक सवाल मैं पूछने चाहरा हूँ मैं जानना चाहूंगा प्रीज गुजारेश आप से कि आप जब गुफ्तुगू फर्मा रहे थे तो यह मिसूस हो रहा था कि जो ब्रिटिश को लुईनिलिजम था उसके बहुत पॉजिटिव इसारात मरतब हुए है और नो डूट हुए भी हैं लेकिन ब्रिटिश बेसिकली तो आये थे यहां हमें एक्स्वाइट करने के लिए तो आप इसकी वजाहत करें आपने बहुत सारे शोबों का जिकर किया एजूकेशन सिस्टम रेल सिस्टम ये वो तो अग जो हमारे अपने होकमरान थे उनकी नाहली उसकी वज़ा से हमारे शोबे नीचे गरे हैं ना तो हम मैं एक तालिब इलम के सिया से जाना चाहता हूँ कि आया ब्रिटिशर्स तो एक्स्वाइट करने आये थे वो हमें कोई कोई डिवलिप्मेंट का एजंडा लेके तो नहीं आये थे प्लीज आप ज़रा इस पर रोश नहीं नहीं अंग्रेज गए तो उसके बाद यहां जो डेमोकरिसी वो भी तो एक करनूनलिजम की शिकल थी लेकिन पर जो डिक्टेटर्शिप आई उसने जहां जो सुरताल खराब की और जिस तरह मुक्तलों को जिरह दबाया गया वन्यूट बना के तो यहां हालात कुछ ज्यादा तबील तो नहीं हुए कि अंग्रेज जो को जाने के बाद हम पूरी तरह आजाद हो गए और अपने जो जुबाने हैं तो कल्चर जो है इस पर भी हम जो चाट जो मेरी बात आप छोड़े अब फैज अमन्द फैज का जो नजम थी के यह शबगजीदा सेर यह यह वो सेर तो नहीं यह दागदा उजला यह शबगजीदा सेर तो इसी बाते हैं तो अर्दू अदब में भी कही गए ही है और यह यह सिंदी बलोची और पच्छो इन जुबानों में तो जार है कि वो ज्यादा एहसासा जो वनियुट बनने के ब पर आपका जे अजी जी फिली साब शुक्रिया जब हम ये बात करते हैं अपनी पैचान की शनाक्त की वहरा तो अब एक एक और जो मसला पैदा हुआ है वही ब्रिटिच कलोनियलिस्म की वजह से के हमारा जो सारा नालिज का सोर्स है वह अगें जिसको आप वेस्ट कहते हैं मै ही से ही ले रहे हैं वो चाहे अदब का है और बाकी साब जरे टेकनालोजी और सैंस और मेडिसन तो है ही लेकिन हम लिटरेचर का भी सारा का सारा लिटरेचर फिलासफी इन चीजों का भी वही से ही हम रेफरेंस बनाते हैं मैं इसको वाइट नालिज कहता हूँ जैसे वाइ civilization बड़ा कुछ तो वो नालिज कहां है इंडर civilization का या माया civilization का या चाइनीज civilization का जो continue कर रही है आज तक उनकी economy उनकी sociology उनकी politics अब जब तक हम इसका खोज नहीं लगाते कि इंडरस वैली की sociology politics economy क्या थी मसलान एक एहम सवाल है कि क्या indus valley में कोई बडही बड़ी empire थी बड़ी बड connect थी बड़ी बड़ी सल्तनते थी तो उनके महलात कहां हैं अगर आगर वो मथब का ज़्यादा जो बड़े बड़े temples का हैं जो हमें दुनिया में हर जगे मिलते हैं हमें आपको तलाश करना है ना सिर्फ इस सराइकी, सिंदी, पज्टो, बलोची के हवाले से, बलके जरह इससे भी पिछे जाके, कि नालिज का सोर्स, मसला टैक्सला यूनिवरस्टी में, महाराज चनकिया या पानी या वो लोग, उनका जो इल्म था, वो कहा है और किधर है, तो मेरे खाल में सिंद्ध के दोस्तों ने इसके उपर काफी काम किया होगा, लेकिन लाहोर में, या मुलतान में, या बाकी जगों पे शायद इतना नहीं है, अलबता है पश्टो में, बुदिज्म के हवाले से यकिनां काफी काम किया होगा, लेकिन वो नालिज कहा है, जो ह में अब तलाज करना है आप सबकी बहुत मेरबारी